शिवपुरी शहर में संचालित शासकिय आईटी आई के बाभू थिनुराज मालवेया ने अपने ही विभाग के अस्थाई सफाई कर्मचारी रमेश वालमीट से रिश्वत की मांग की वेतन व्रिधी के नए वेतनवान के हिसाब से वेतन बनाने के लिए बाभू द्वारा 21,000 रुपियों की मांग की जिसमें से सफाई कर्मचारी द्वारा पूर्व में 5,000 रुपे दिये जा चुके थे बाभू द्वारा रिश्वत मांगे जाने की शिकायत लोका युक थेस्पी वालियर को की गई जहां आवेदत में बाभू से की गई बादचीत का ओडियो सौपा जिसमें लेंदेन संबंधी चर्चा रिकॉर्ड की गई थी जिसके बाद लोकायक पुलिस ने सरकारी आईटी आई केंपिस में बने बाभू के आवास के बाहर 10,000 रुपे की रिश्वत लेते हुए बाभू धनुराज मालविय को गिरफतार किया आदे दक 10,000 रुपे की राजी लेकर के आया और साथ में ट्रैपदल भी आया इस वीद अनुराज मालविय आरूपी ने अपने सास की आवास के बाहर इस्तित बगीचे में इसे विश्वत राजी भ्हन की और हम लोगों तरकार कर लिए पहीद दीखशक की रिपोर्ट